रहीमन विपदा तू भली जो थोड़े दिन होय, गुण अवगुण जगत में जान परत सब कोई। बिहार बोर्ड का मैट्रिकुलेशन का एग्जामिनेशन होने जा रहा है। विद्यार्थी सोशल साइंस विषय का कैसे तैयारी करें, कैसे अच्छा नंबर लाएं। सोशल साइंस विषय के बिहार के एक्सपर्ट, बिहार बोर्ड के एक्सपर्ट जनाब हैदर अली साहब हमारे सामने मौजूद हैं। ये विस्तार से बताएंगे, इस पर चर्चा करेंगे। तो बिहार के एक्सपर्ट सोशल साइंस विषय के जनाब हैदर अली साहब।
बिल्कुल बिहार के बच्चों को घबराने की ज़रूरत नहीं है और कहीं से घबराने की ज़रूरत नहीं है। अच्छे से मेहनत करेंगे, जो तरीका हम बताएंगे उसी तरीका से अगर तैयारी करेंगे तो ज़्यादा से ज़्यादा नंबर ला सकते हैं। और कहीं से मन में डर लेकर नहीं बैठे कि मैट्रिक का परीक्षा दे रहे हैं। इस तरीका से बेहिचक परीक्षा देने के लिए जाए, जैसे आठवां का परीक्षा देने जाते हैं उसी ढंग से परीक्षा देने के लिए जाए। और रह गई बात कि तैयारी की, तो वो तैयारी भी बता देते हैं किस ढंग से तैयारी करना है। समय तो काफ़ी कम है, एक सप्ताह से कम का समय बचा हुआ है, लेकिन बिहार के बच्चों और बचिया से अनुरोध कर रहे हैं कि अपने माता-पिता के भरोसे पर खड़े उतरें और जिस तरीक़ा से माता-पिता को भरोसा है अपने बच्चों के ऊपर कि मेरा बच्चा पढ़ लिख कर आगे कुछ करेंगे, उसी ढंग से हम बच्चे के ऊपर एक और बोझ देना चाहते हैं कि नहीं, घबराओ नहीं, समय काफ़ी कम बचा हुआ है, डरने की कोई बात नहीं है, डर के आगे जीत है। और दो घंटा शाम के समय छः बजे से लेकर आठ बजे तक ज़ोर से पढ़ने की ज़रूरत है। ज़ोर से ऐसे पढ़ने की ज़रूरत है कि इतना ज़ोर से पढ़े कि जहाँ से पढ़ रहे हैं दस फीट दूर कम से कम आवाज़ जाना चाहिए। मुंह से आवाज़ निकल कर पढ़ेंगे तो ऑटोमेटिक और दिमाग में वो बात घूमते हैं और ये बात इस तरीक़ा से मन में बैठ जाता है। कहीं अगर कुछ परीक्षा भी देने जाएंगे तो मन में वही क्वेश्चन आंसर याद रहता है, वही प्रश्न उत्तर याद रहता है। और रह गई बात सुबह के समय, तो सुबह में भी सो के जब उठेंगे चार बजे का जब समय रहेगा, तीन बजे चार बजे सुबह में बच्चों दो घंटा थोड़ा सा ईमानदारी से, ईमानदारी पूर्वक दो घंटा जोर से पढ़े, बिल्कुल रिजल्ट काफ़ी बेहतर आएंगे। जितना सोचे भी नहीं होंगे उससे कई गुना बेहतर रिजल्ट आएंगे।
तो जनाब HAIDER ALI साहब, चूँकि ज़्यादा समय नहीं बचा है मैट्रिक का जो परीक्षा होने जा रहा है, तो जब ये परीक्षा हॉल में रहेंगे तो ये किस प्रकार से क्वेश्चन पर फोकस करेंगे, इस पर प्रकाश डालें।
जब परीक्षा हॉल में रहेंगे तो कोई घबराहट की बात नहीं होगी। जो हम टॉपिक बताए हैं उसी टॉपिक से बच्चों सिर्फ डर को दूर करते हुए सिर्फ उस प्रश्न का नाम लेंगे, मन में ज़्यादा नहीं 10 से 15 मिनट सोचेंगे, वो क्वेश्चन का आंसर उसके मन में ऑटोमेटिक याद आ जाएगा। डरने की कोई ज़रूरत नहीं है, प्राकृतिक का then है कि वो चीज़ याद हो जाएगा और बेहतर से बेहतर बिहार के स्टूडेंट नंबर ला सकेंगे। और मुझे उम्मीद है बिहार के स्टूडेंट पर कि बेहतर से बेहतर नंबर लाएंगे और अपने पिताजी, अपने गांव समाज और अपने पूर्वजों का नाम रोशन करेंगे बिहार को के बच्चों और बच्चियां।
गार्जियन को क्या मैसेज देंगे?
गार्जियन को मैसेज देंगे कि समय तो कम है, बच्चों को मारपीट नहीं करें। अगर बच्चा कमज़ोर भी है तो बच्चों को सही ढंग से जो हम अभी टॉपिक बताए हैं उसी टॉपिक पर याद करने के लिए बोला और बच्चों को डराए धमकाए नहीं। ऑटोमेटिक जो है बच्चे बेहतर से बेहतर नंबर लाएंगे और बच्चे को जिस ढंग से बोलेंगे उसी ढंग से कहेंगे। बच्चों को दुलार से प्यार से समझाएं, ऑटोमेटिक समझ जाएंगे। ये काफ़ी कम समय है, एक सप्ताह में कभी एक सप्ताह से भी कम समय है, ऑटोमेटिक गार्जियन को भी बच्चे खुश करके रख देंगे।
अंतिम कुछ फिर से अगर कुछ मैसेज बच्चों को देना चाहें।
बच्चों को ये मैसेज देना चाहते हैं कि बच्चे बिहार के बच्चों और बच्चियां से ये अनुरोध कर रहे हैं, अंतिम बात बोलना चाह रहे हैं कि गार्जियन एक तरीका से सूरज की तरह होते हैं, गार्जियन करक होते हैं। जैसे सूरज जब सुबह जब उगता है 10-11 बजे जब अपने रंग में रहते हैं, यानी सूरज जब उगता है तो उजाला छाता है, यानी दुनिया में उजाला आता है। इस तरीके से पिताजी भी बच्चे के लिए एक तरीका से उजाला है और सूरज की तरह है। तो जब सूरज डूब जाता है, सूरज गुरूब हो जाता है तो अंधेरा छा जाता है। इसलिए नहीं नहीं इस उजाला के तहत बच्चों अपने गार्जियन का बात मानते हुए अपने माँ बाप के बात पर ध्यान देंगे और बिल्कुल कामयाबी उस ढंग पर, उस मकाम पर मिलेंगे बच्चों और बच्चियों को बिहार में सामाजिक विज्ञान में कि बच्चे सोचे भी नहीं होंगे कि इस ढंग से मुझे कामयाबी मिलेंगे।
चलिए HAIDER ALI साहब, आप अपनी बात रखें। आपको अपना बात रखने के लिए आपको मैं बहुत बहुत धन्यवाद देता हूँ। चूँकि आप सोशल साइंस पढ़ाते रहे हैं, इसके एक्सपर्ट समझे जाते हैं। आप अपना समय दिए, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद।